नमस्का दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्नो राजस्तान के अंदर तो दोस्तों आप सभी को पता ही होगा जो विद्यू दिबाग 2018 की विकेंसी आ चुकी है जिसमें LDC जूनियर अकाउंटेंट ओफिसर एंड जो इस्टेनोग्राफ पूचा है कि अपने चित्रा खेरवान पूचा है कि LDC का सिलेबस एंड जो क्वालिफिकेशन के बारे में बताई है तो क्वालिफिकेशन इसकी ग्रेजवेशन है और साथ ही मापके पास जो कम्पीटर कोर्स होना चाहिए तो इसी तरीके से हमारे पास बहुत सारी कुशन कर दो की जोलिफिकेशन किस तरीके से डाउनलोड करना है उसके साथ ही झार की जो जूनियर अकाउं यह हमारे पास लूचे तो इनर्जी राज टाइप करके सर्च बटन को पर हमें क्लिक करना है तो जैसे हम सर्च बटन के उपर क्लिक करेंगे जो हमार पास राजस्तान गुवर्मेंट की ओफिशल वेबसाइड का लिंक आ जाता है एनर्जी डोट राजस्तान डोट जी ओवी डोट इन तो यह जो ओफिशल वेबसाइड है इसकी विदुदिभाग की जो गोवर्मेंट ओफ राजस्तान एनर्जी पोर्टल तो आप देख सकते हैं यह ओफिशल वेबसाइड को होमपेज हमार पास खुल गया है ठीक है दोस्त हम तीन पॉइंट को अपड़ क्लिक करते हैं तो हमार पास एक जो नेविगेशन बार खुल जाती है जिसमें सबसे पहला ऑप्शन है होम उसके बाद डिपार्पेंट उसके बाद रिक्अर्मेंट तो हमें जो लाश्ट को उपशन है रिकवार्मेंट वाला उसको आपन हमे रखते हैं तो जैसे आपको link open करेगे तो आपके केरियर का option आ जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं जो सबस्टेप सबसे पहले link ते रखी है common requirement for various post in state power companies जो companies है JVNL, AVNL, JVVNL तो ये वेकें companies से energy department लाजस्तान की तो हमें उस link ओपर क्लिक करते हैं तो हमारे पास जो एक नया new link open हो जाती है तो आप देख सकते हैं जो फिर option आथा हमारे पास common requirement for various post in state power companies तो आप देख सकते हैं ये RVUNL, RVPNL, JVVNL, AVNL, JVVNL की तो ये आप आप देख सकते हैं companies के ये logos है ठीक है तो आपके पास जो ये non-technical post निकली है तो इन सभी की details से सम्मदित जो आपके पास format आपके सामने आ जाता है तो आप देख सकते हैं जो सबसे पहले link है short advertisement की तो इसके अंदर आप जैसे link के उपर क्लिक करोगे तो आपके पास एक PDF फाइल खुलिएगी जिसमें post का नाम रहेगा और जो date रहेगी form बरने की क्या है और जो पोस्टों की संख्या क्या है और जो किस department and companies के अंदर कितनी क्या vacancies है उससे सम्मदित detail है और उसके बाद जो second option आता है detail advertisement the post of personal officer and accountants and उसके बाद जो third option उसके अंदर भी जो advertisement है विग्यप्ति detail advertisement for post of assistant personal officer junior legal officer junior accountant stenographer junior assistant commercial assistant तो जैसे ही आप इस link ओपर क्लिक करते हो तो आपके पास जो एक PDF फाइल खुल जाती है तो PDF फाइल के अंदर आपके पास आप देख सकते हैं तो आपके PDF फाइल आपके पास डाउनलोड हो जाएगी तो आप देख सकते हैं यह PDF फाइल है जिसके अंदर जो सारी details बता रखिए कि जो क्या syllabus रहेगा कब form start होगे लडिसी का syllabus क्या है जिसमें पोस्ट के संग्या क्या है जूनियर अकाउंटेड में क्या इसमें यूग्यता है उसी से रिलेटेड आपके इस PDF का अंदर संपून जानकारी मिल जाएगी ठीक है दोस्तों तो यह वेकेंसी की notification आप डाउनलोड कर सकते है इस तरीके से तो आप देख सकते हैं इन पोस्टों का वर्गिकरान भी दे रखा है कितनी क्या पोस्ट जैसे आपको जो सेलेबस भी है लास्ट के अंदर आपको मिल जाएगा तो आप इस तरीके से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा PDF फाइल को और जो आराम से इसको देख लीजिएगा ध्यान से कि फोर्म बढ़ते टाइम आपसे कोई जो किस परकार इसका पेपर होगा तो संपून डिटेल आपको मिल जाएगी जो कौन सी पोस्ट का कितना पेमेंट रहेगा कितनी क्या से लेदी रहेगी तो इस परकार आप देख सकते है जो इजुकेशन क्वालिफिकेशन का थर्ड नंबर पर ओप्शन है जिसमें आप जिस भी पोस्ट के लिए लेजिबल हो तो उसके लिए आप चेक कर सकते हो जैसे जुनियर अकाउंटेट के अंदर भी कोम होना चाहिए ग्रेजवेशन डिगरी के अंदर या फिर बिजनेस उप्शन दे रहा है एंड जो जुनियर अकाउंटेट एंड जो कोमर्शल असिस्टेंड तो आप मैं से काफी जन्होंने सवाल किया था कि जो यह जुनियर असिस्टेंड एल्डिसी की विकेंसी है इसके अंदर जो क्वालिफिकेशन ट्वेल पास नहीं होकर डिगरी पर क् क्योंकि इसके अंदर जो कोमर्शल असिस्टेंड वो पोस्ट थोड़ी हाई लेवल की हो जाती है जिसके लिए ग्रेजवेशन अनिवाद यह है तो इसलिए लडिसी की पोस्ट में ट्वेल ना रखकें ग्रेजवेशन डिगरी रखी गई है और साथ ही मैं आपके पास कंप प्लिट पीडिया फाइल को ठीक है तो आप देख लीजिएगा इस परकार है यह फाइल तो यह ओफिशली फूरूफ है तो जो मैंने स्टार्डिंग में वीडियो बनाया था तो काफी जनों कर लगा कि यह फेक वीडियो तो लेकिन मैं हमेशा अपने चैनल पर ऑथेंटिक जानकर ही देता हूँ आप से भी सातियों को ठीक है दोस्तों तो आप इस परकार देख सकता है और जो सेले बस आपको लास्ट में मिल जाएगा और जो फीस रहेगी आपकी जो जनरल केटिकरिय उनकी साड़े आट सो है अगर आप उनकी आई डहिलाक रुपे से कम है तो उन आपकेचल के मष्य अजरम खोर इसका है कि परष्य नहींट मिल जाएगा और यह भी बता रहा है कि इसके अंदर क्या प्रोटेस रहेगी सेलेक्शन का टो थीक है दूस इसक्ती परकार आप देख सकते कितने क्या माक्स खैक्स का चौरे अगर लट आपिंग टेस्ट होता ह है जिसमें efficiency test and जो typing test होगा ठीक है दोस्तों तो उसके बाद हम आते ही कि जिसका online form कैसे apply करना है तो आप जैसे उस link को open करेगे तो आपके पास जो यह advertisement की link है उसी के अंदर यह आपको जो मिल जाएगा तो आप देख सकते यह apply online link को दिख रहा होगा आपको ठीक है तो यह link में description में भी प्रोवाइड करा दूंगा तो आप जो apply online पर जैसे click करोगे तो आपके पास एको नए link खुल जाएगी जिसके अंदर आपको जो IBPS की थूँ यह form बढ़ा जा रहा है तो IBPS के server पर इसका जो form last name जो confirm last name जो इस पर का mobile नमर डालना email ID डालनी उसके बाद submit कर देना ठीक है तो submit करने के बाद उसके बाद जो second option आता है photo sign का तो आप जो size रहेगी आपकी जो बता रखिए उस इसाब से आपको upload करनी है ठीक है photo signature upload हो जाएंगे उसके बाद details बढ़ने है जैसे आपकी education qualification किस पोस्ट के लिए आप apply कर रहे हो किस companies से apply कर रहे हो जैसे अगर आप अजमेर विदू तुवितर निगम से apply करना चाहते हो तो उसका option choose करना होगा एंड जो एक post के लिए आप एक ही form भर सकते है जैसा अगर आप junior accounted का बरते हो तो junior accounted select करना होगा एंड LDC का बढ़ना है तो LDC का select करना होगा एंड उसके बाद जो अपनको preview करना होगा check करना होगा कि हमारी सारी जानकरी सही है एंड उसके बाद हमने जो payment काट देना है तो इस परगार हमारा जो फॉर्म है वो भी कंप्लेट हो जाएगा तो आप भर सकते हैं अगर आपको किसी भी परकार की प्रोब्म आती है तो प्लीज कमेंट करेंगा मैं जल्दी से जल्दी सोल करने की कोशिस करूँगा तो दोस्तों ये वीडियो आपको बताना था जानकरी छोटी सी ठीक है दोस्तों तो ये ओफिशली आ चुका है नोटिफिकेशन जिसमें से मुझे कमेंट भी आया था कि ये फेक न्यूज है ठीक है दोस्त तो। यह वीडियो आपके साथ शेर करना था। तो उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आएगा पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करना पसंद नहीं है तो इसलिक करना मिलता है नए वीडियो में and best of luck आप सभी को तयारी कीजिए और बताइए कैसे चल रहे आपकी तयारी किस पोस्ट के लिए आप तयारी कर रहे हूं ठीक है दोस्तों तो अच्छे से तयारी कीजिए best of luck and धन्यवाद अमार साथ बन रहने के लिए मिलता है next video में तब तक लिए जेहिन वंदे मात्रम and thanks for being with Techno Rajasthan thank you दोस्तों and best of luck to all of you